लग-लग पदों पर संग्ठन में काम करने वाले हिमाचल को बहुत ज़्यादा विकास करते हुए देखने की इच्छा लेकर आए सभी बुजर्ग, नौजवान, माएं, बेहने, सबको मेरी तरब से नमशकार, सास्विकाल, वाईगरुजी का खल्सा, वाईगरुजी की उफ़ते दोस्तो, आमादी पार्टी, दूसरी पार्टी उसे अलग है, कि हम शक्ति प्रदर्शन करने के लिए नहीं आती जाए, कि जी हमारे यहाँ, बसों में लाकर, जीपों में लाकर, आदमियों को सामने बिठाकर, उसके बाद अपने नारे लगवाएं, और रटे रताये नारे लगवाएं, और उनको जितने में उनसे बात हुई है, उतनी भी हाड़ी देकर उनको फिर घर चोड़ाएं, हम आके बादचीत करते हैं लोगों से, आँखों से आँखे में लाकर बात करते हैं, क्वेस्चन पूछते हैं, क्योंकि यहाँ समस्या है, उसका हल भी वहीं है, समस्या अगर दिहात में है, उसका हल एसी कमरे में नहीं हो सकता, वो दिहात वाले ही बताएंगे, के हल क्या है इसका, दिल्ली में बजट मुहला सभाएं करके, लोगों से पूछ कर बजट बनाया जाता है, और काम्याब बजट इसलिए हैं के लोगों ने बनाया है, इस बार हमने भी पहला बजट पंजाब का पेश किया, लोगों को बूचा गया, इसलिए लोगों को वो अपना बजट लगता है, वो किसी बैपारियों को जब बड़े-बड़े इंडस्टिलिस्ट को पास बिठा कर नहीं तो बनाया जाता है हमारा बजट पार्टी का, और स्टेट का, तो आज आपके साथ एक रूबरू प्रोग्राम है, जितना भी बीडिया यहां पहुंचा है, मैं उनका भी बहुता भारी हूँ, कि पूरी दुनिया में उन्होंने इसकी कवरेज करनी है, मैं दो-तीन बातें बोलूँगा बस, पहली बात तो यह, कि हमाचल और पंजाब की समस्यें लगभग, एक जैसी है, एक तो पडोस में है, नमबर दो, आपकी तरह, मार्ट दोहजर बाई से पहले हमारे भी यही हाल था, पांच साल वो, पांच साल ये, पांच साल वो, पांच साल ये, इसमें मैं निताओं का कोई गुन नहीं मानूगा कि वो इतने सक्षम थे, कि पांच साल वाद फिर आ जाते थे, इसमें मैं लोगों की मजबूरी मानता हूँ, कि उनके पास कुछ रास्ता नहीं था, पांच साल कॉंग्रस को जिता कर उनके ब्रेश्टाचार से, उनकी मर्मानियों से दुखी आकर, पांच साल बीजेपी को देते थे, बीजेपी की उससे भी जादा मनमानियों से, और उससे भी जादा प्रेश्टाचार से दुखी होकर, ये सोच कर, कि शायर पांच साल में ये ठीक हो गए होंगे, सब्ता से बाहर रहकर, प्रिया कांग्रस के पास आना पड़ता था, कोई तीसरा रास्ता ही नहीं था, इसमें आपका कसूर नहीं है, पंजाब में भी ऐसा था, पंजाब में तीसरा रास्ता वन गया, लोगों ने कहा, ठीक है, इस रास्ते पर चल के देखते हैं, और आज पांच महीने हुए हैं पंजाब शरकार बने, पांच महीने में जो काम हमने किये हैं इन्होंने 70 साल में नहीं किये थे अगर नियत साफ हो सब कुछ हो सकता है हमने ब्रिश्टाचार रोकने के लिए हेल्प लाइन जारी की यहां फोन करो अगर कोई पैसे मांगता है हर रोज अब भी बिरिश्चाचारी पकड़े जा रहे क्योंकि 70 साल पुराना ताना है उसको सुल जाते सुल जाते टाइम लगेगा आज पे थोड़त धीरे धीरे बदलेंगी अब मैं कह सकता हूँ पंजाब में जो अफसर हैं जा जो बिरिश्चाचारी हैं कि उन्होंने अब पता करना शुरू किया है कि हमारी तंखा कितनी है कि क्योंकि इससे पहले तंखा पर चलता नहीं था कम वो तो बूनस में आती थी तो फिर हमने निताओं की पैंचन देखी बड़ा अजीव रूल था कि आप एक बार बिधाइक बन गए दो बार बिधाइक बन गए तीन बार चुने गए चार बार चुने गए पांच बार चुने गए छै बार वाले भी हैं साथ बार वाले भी हैं लेकिन स्पोज करो फर्च कर लो पांच बार के बाद आपको टिकट नहीं मिला कोई पार्टी से अनबन हो गई जा फिरा फार गए तो आपको पांच बार की अलग अलग पेंशन मिलेगी 65-65,000 जनी पांच बार जो रहा है उसको साड़े चार लाग के आसपास पेंशन मिलेगी तो को पांच बार रहा है, छै बार रहा है 65 और जोड़ लोग साथ बार रहा है 65 और जोड़ लोग हमें तो सेवा कहते थे कि सेवा के लिए एक मौका दो हम तो सेवा के लिए बोड करते रहे ये मेवा खाते रहे कई विदायक ऐसे है कुछ मेरे मित्तर पंजाब से भी मीडिया में आये हुए है कई विदायक ऐसे है जिनको हारने में फाइदा है अगर वो चुने जाते हैं तो पचासी हजार रुपे उनकी सेलरी मिलेगी कुछ बता मिलेगा अगर हारते हैं तो साड़ी पांच लाग बैंचर मिलेगी और वो सेट जो बेरिजगारी जेल रही है हमारे लड़के लड़किया हरताल करके बैठे हैं पानी की टैंकियों पर बैठे बैठे कई साल निकल गए जो आइलेट्स करके बाहर को भाग रहे हैं विदेशों को वहां पे हमारे नेता पांच साल की एक छोटी सी तर्म के लिए इतनी पेंचन ले रहे हैं जितनी वो तंखा भी नहीं मांग रहे उनकी चार महीने की तंखा होगी इनकी एक पेंचन एक महीने की तो हमने कनून लेके आए हम विदानसावा में तीन दिन चार दिन पहले एक्ट बन गया है एक विदायक एक पेंचन लेनी है लोग परना नाल तो उसके बाद हमने बिजली के बारे में सोचना शुरू किया गरंटी दी थी हमने अर्विन की डिर्वाल दी आये थे प्रेस क्लप में चंडिगर उन्होंने बिजली की गरंटी दी थी के पंजाम में हम बिजली मुफ्त करेंगे तीन सो जुनिट पार मंथ छे सो जुनिट का बिल बनता है दो मीने का साइकल है पंजाम में हमने एक जुलाई से बिजली फ्री कर दिये और जुलाई और गरस्त का बिल सक्टेंबर के पहले हफते में आएगा आपको सुनकर हैरानी होगी आपको सुनकर खुशी भी होगी के सप्टेंबर के पहले महिने मैंने विजली बोर्ड से पूछा है मुझे सारा डाटा दो डाटा मेरे पास है सप्टेंबर के पहले महिने जो जुलाई और अगस्त का बिलाएगा जिसमें ये नहीं है कि S C B C ये B P L उसमें जो 600 जुनर्ट से कम इस्तेमाल करता है जन्रल घर भी आता है 74 लाख मीटर हैं हमारे पंजाने 51 लाख घरों को जीरो बिलाएगा जिए तो अभी आने लगे हैं बिल लोगों को अभी चकीन नहीं आ रहा लोग एक दूसरे को दिखा रहे हैं देखना यार मेरे बिलाई जीरो कैसे आ गया तो उनको बताया जा रहा है कि नहीं आपका कि जितने उपढ़ाने रहते थे तो वह गरंटी हमने पूरी कर दी है फिर हम आए हमने गरंटी दी थी कि मैडिकल तो स्वस्त मोहला कलीनिक दिल्ली में बहुत काम्यावी से चलिए नहीं को देखने के लिए वदेशन से भी लोग आ रहे थे कि मोहला क्लीनिक दिखाई है त तो हमने दिल्ली का मौडल महला क्लीनिक का पंजाम में लागू किया एक डॉक्टर पूरा बहुत अच्छा बना हुआ क्लीनिक एक फार्बासिस्ट एक नर्स एक सप्निस्ट आप जाएंगे टोकन मिल जाएगा गैरा नंबर मिल गया बारा मिल गया बीजिटल ही चल रहा है अभी आठ नंबर की बारी चल रही है तीन के बाद आपकी बारी आ जाएगी आप डॉक्टर के पास जाओगे डॉक्टर आपको दवाई लिखेगा साथ के कमरे से आप दवाई ले लोगे बिल्कुल फ्री और अगर कोई टेस्ट करना है डॉक्टर टेस्ट लिखेगा लिया जाएगा कि आपको ये दवाई चेंज करनी है आपके बलड के मतावक ये लाज होगा हमने पच्छत्तर में आजादी दिवस पर परसों पच्छत्तर महला क्लीनिक आम आदे कलीनिक जो है वे देश के नाम रहते हैं पच्छी उसके बाद त्यार हो गया के लिए दिन आज सौ हैं आज सौ हैं जाएए टीवी बालों को बोल दिया हमें मत लेके जाए तुम खुद कम कैमरा लेके जाओ और चेक करो क्या हो रहा है वहां पर बताओ कि कैसे काम हो रहा है डॉक्टर्स अब भी काम करना चाहते आईए वेलकम और गरीब लोगों को फ्री में इलाज मिलने लग गया है फिर हमने चेक किया कितनी जमीन पंचैतों की और पॉरेस्ट की रसूखदार लोगों ने नेताओं ने निजाएज कपजे में रखी हुई है जब हमारे बस लिस्ट आई आप हैरान बाद में होगे मैं हैरान पहले हुआ पच्चास हजार एकड तो हमने कोट से कागज लिए अब तक हम पच्चानमे सो एकड उनके कपजे से छुडवा चुके है अभी बाकी है अभी बहुत कुछ बाकी है फिर हमने ये देखा कौन-कौन से मंत्री थे जो पबलिक के पैसे को खा रहे थे कि दो तिन मंत्रियों को अंदर किया एक तो हमारा ही था उसमें हमने कहां जी आप भी जाए ये बैं तो आज हालात ये हैं मैंने अभी कल रपोर्ड मांगें लिपिसेंज आख के पुरानी कैबिनेट्स में से कितने विदेशों में जा चुके हैं इस बास से डरते हुए कि हमारी बारी आएगी और मैंने का कोई बात नहीं दस-पंदरा दिन भीज देना महीना विदेश में हो वाओ बारी तो आएगी जीरो टॉलरेंस है हमादी पार्टी की करप्शन के लिए आने वाले दिलों में बुढ़ापा पेंचन डूर टू डूर डूर डिलिवरी होगी बुढ़ापा पेंचन की अगर हमने बजूर्गों को लाइन में लगाकर बैंक की लाइन में लगाकर उनका एक दिन खराब कर दिया लाइन में खड़े-खड़े किसी को गर्मी लग जाती है कोई गिर जाता है बेहोश हो के फिर क्या हम बुढ़ापा पेंचन दे रहे हैं उनको फिर तो निशान लेंगे अधार काड उसमें एंट्री होगी उनके घर पर अगर वो चार पाई पर बिमार पड़ा है उसको पैसे मिलेंगे और कहा जाएगा जी आपकी ये पंचन घर पहुंच चुकी है इससे काफी एक शोशल प्रॉब्लम भी है आपके यां भी हो शायद वो सभी कोई लोग एक जैसे नहीं होते हैं अच्छे लोग बहुत हैं पर एक प्रब्लम यह है कि बेटा जो है वो माँबाप से बुड़े माँबाप से वह अंगुठा लगवा लेता है पेंचन निकाल लेता है लेकिन उनको नहीं देता अब जब उनके सामने उनहीं को मिलेगी व तो गरांटियां मेडिकल कॉलेज की हमने की पंजाब में 23 जिले हैं अभी तक 9 कॉलेज हैं सरकारी 16 और बनाएंगे मतलब 25 कॉलेज हो जाएंगे 25 मेडिकल कॉलेज तो हिमाचल वालों को भी फैदा होगा और अभी पीजिय पे इतना बर्डन है हम जब अच्छे हॉस्पिटल बनाएंगे यहां पीजिय आई आना चाहिए शिमला में तो मतलब इतनी देर जाते जाते जो समय बचता है वो जिन्दगी के लिए वरदान हो सकता है कि मैं हैरान हूं कि सिर्फ कि 27-28 साल पहले अजाद हुआ कंट्री यूक्रेन यह तो लड़ाई के बाद पता चाहिए न हमें यूक्रेन में कितने बच्चे हमारे मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं थे कि 27-28 साल पहले हुआ अजाद हम 75 हम उनके लिए कॉलेज नहीं बना सके और वो जो है ना वो कुछ नलैक वर्यार्थी नहीं है 99.2 99.3 99.7 कारण क्या है वहां 30 लाक में पढ़ाई होती है यहां क्रोर तीन क्रोर लगता है तो भी मापे कहते हैं वहीं से दिग्री करके आजाओ तो कि यहां बहुत से कोटे रखे हो ना चेर्मेन कोटा यह कोटा वह कोटा तो सिक्षा जो है वो सब को एक जैसी मिलनी चाह लिए यह आहमानी पार्टिकल आज बताएंगे डिप्टी सीम सब बताएंगे कैसे दिली मेनों ने सुधार किया है और अभी आने वाले दिनों में कुछ जुमले आपको देखने के लिए मिलेंगे सुनने के लिए बना रहे हैं वो जुमले बन रहे हैं बिठाए हुए हैं बहुत से लोग जुमले बनाने के लिए बन रहे हैं कुछ त्यार हो गए कुछ फाइनल फिनिशिंग चल रही है